वीवो का V27 आ गया, आज सुबह ही आया है फ्लिपकार्ट से एंड रिटेल यूनिट है। जैसे आया मैं भागा कैमरा सैंपल्स लेने के लिए एंड गेस what, उसी टाइम पे एक और फोन भी आ गया था जो था सैमसंग का A34। तो मैं इसको भी लेके गया, इससे भी थोड़ा बहुत कंपेयर किया। तो आप कमेंट करोगे तो हार्ट मिलेगा, लाइक शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, पहले कैमरा के बारे में बात करेंगे। पीछे में आपको पता है कि फिफ्टी मेगा का सोनी का I M X seven six six O I S देखने के लिए मिलता है, एट मेगा पिक्सल का normal ultra wide and two megapixel का एक बेकार का। फ्रंट में आपको फिफ्टी मेगा पिक्सल का आई ऑटो फोकस कैमरा देखने के लिए मिलता है एंड पीछे आपको रिंग लाइट भी मिलता है। एक्चुअली यहाँ पर जो है दो फ्लैश है एंड उन्होंने जो है मॉड्यूल को गोल कर दिया है, तो यहाँ पर थोड़ा सा सॉफ्ट लाइट निकल के आता है, बट हमने अभी टेस्ट नहीं किया, वो बाद में टेस्ट करेंगे। आगे बढ़ते हैं, सैमसंग से जो नॉर्मल डे लाइट कंडीशन में जितना मैंने कंपेयर किया, कभी कभी ये बेटर परफॉर्म कर रहा था। तो कंपेयर टू 48 मेगापिक्सल का सैमसंग का, आई थिंक वो पुराना सेंसर है सैमसंग का खुद का, and compare to this Sony का I M X seven six six, ये कभी कभी बेटर शॉट्स ले रहा था, बट सैमसंग का एच डी आर थोड़ा सा ज़्यादा एग्रेसिव है तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। बट जैसे मैंने पोर्ट्रेट मोड लिया, यहाँ पर टू एक्स पोर्ट्रेट मोड देखने के लिए मिलता है, प्रोफेशनल पोर्ट्रेट मोड आपको पता है, वो सैमसंग को बीट कर रहा था एंड इतना बढ़िया लग रहा था क्योंकि ये टू एक्स भी है, वहाँ पर टू एक्स देखने के लिए नहीं मिलता है, तो ये ज़्यादा जो सब्जेक्ट है ज़्यादा उभर के आ रहा था एंड ज़्यादा आपको मज़ा आएगा। आप ज़्यादा पोर्ट्रेट मोड लेते हैं आपको बहुत मज़ा आएगा इस वाले स्मार्टफोन के साथ। एंड अगर इसका फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो आई आई को पूरा ट्रैक करता है, आई ऑटो फोकस कैमरा, इसका फ्रंट कैमरा बहुत ही अच्छा है। बट अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए, व्लॉगिंग के लिए लेना चाहते हैं, मैं बता देता हूँ फोर के थर्टी एफ पी एस कर सकता है, पीछे से भी फोर के थर्टी कर सकता है, फोर के सिक्सटी नहीं कर सकता है। एंड जैसा मैंने फ्रंट कैमरा को वीडियो रिकॉर्डिंग में कंपेयर किया ना, तो सैमसंग का ए थर्टी फोर भी फोर के थर्टी कर सकता है। सैमसंग बेटर वीडियो में कर रहा था, एक्सपोजर को जैसे वो बैलेंस कर रहा था सैमसंग, तो सैमसंग मुझे बेटर लगा। ये भी अच्छा कर रहा था, बट डायरेक्ट सनलाइट में ये जो है फेस में मैंने जो एच डी आर वीडियो है ten eighty thirty F P S में उसको भी ऑन करके देखा, फिर भी ये फेस में जो है फेस को लिट अप नहीं कर पा रहा था अगेंस्ट द सनलाइट, बट वो सैमसंग कर पा रहा था। बट नॉर्मली अगर ये धूप की बात या डायरेक्ट सनलाइट की बात छोड़ दूं तो ये अच्छा खासा मैनेज कर रहा था। फ्रंट का अगर वीडियो रिकॉर्डिंग आप करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, but I think video recording में सैमसंग बेटर है। एंड दूसरा कैमरा सैम्पल्स जो है मुझे कभी कभी दिखा कि ये जो है बेटर परफॉर्म कर रहा था एंड डेफिनेटली पोर्ट्रेट के मामले में बेटर है। नाइट सैम्पल्स मैं इंक्लूड करूंगा। यहाँ पर आपको जो है ऑरा लाइट तो मिलता ही है एंड जो प्रो में आपको जो वेडिंग स्टाइल पोर्ट्रेट मोड या जो है फिल्टर्स देखने के लिए मिलता है वो यहाँ पर भी इंक्लूडेड है। एंड फ्रंट कैमरा में बहुत सारे फिल्टर्स है, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। बहुत सारे और भी स्मार्टफोन्स है, पिक्सल है मेरे पास, नथिंग है, ए थर्टी फोर है, डिटेल कैमरा कंपैरिजन करूंगा आपको। आप बताओ यार कमेंट में, कमेंट करोगे तो हार्ट मिलेगा, क्या आपको कंपैरिजन देखना है वो भी बता सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की, अगर मैं बात करूँ छोटे मोटे जो पॉइंट्स है बट एक्चुअल में वो जो यूजर का एक्सपीरियंस है उसे एनहांस करते हैं, तो वो कुछ दिक्कतें हैं जो नेगेटिव पॉइंट्स तीन चार बताता हूँ आपको मैं। हैप्टिक फीडबैक यहाँ पर बुरा देखने के लिए मिलता है, गुड़ गुड़ वाला हैप्टिक फीडबैक देखने के लिए मिलता है, वो प्रीमियम वाला नहीं है, आई थिंक प्रो में भी नहीं है, बट प्रो का आई थिंक थोड़ा इससे बेटर होना चाहिए।
एंड डुअल स्टीरियो स्पीकर नहीं देखने के लिए मिलता है, प्रो में भी नहीं है, सिंगल स्पीकर के हिसाब से डिसेंट देखने के लिए मिलता है। एंड यहाँ पर जो 5G के बैंड है वो छह देखने के लिए मिलते हैं। आपको पता है नॉर्मली इंडिया में आठ होने चाहिए, तो N forty one N seventy seven missing है, एन सेवेंटी सेवन एक होना चाहिए था, बट जैसे मैंने सिम कार्ड डाला टकाटक 5G चल रहा था। बट आगे आने वाले टाइम में क्या कैरियर एग्रीगेशन का 5G का कैरियर एग्रीगेशन में क्या दिक्कत आएगा वो तो आगे ही पता चलेगा, बट अभी तो 5G टकाटक चल रहा था तो उसमें कुछ दिक्कत है नहीं। एंड नेक्स्ट अगर मैं बताऊं जो मुझे बुरा लगा पबजी के बारे में डिटेल में बात करेंगे तो पबजी जैसे मैंने खेला तो बहुत लैग था, नेटवर्क का इशू नहीं था, पिंग सही था, बट बहुत ज़्यादा लैग देखने के लिए मिला। इससे better iQOO Z seven with Dimensity nine twenty better PUBG का गेम प्ले कर रहा है। आई थिंक नया चिपसेट है उसलिए हो सकता है। बट नेक्स्ट हम परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे जो कि है Dimensity seven thousand two hundred and ये नया चिपसेट है, ये फोर नैनोमीटर पे बेस्ड है। Dimensity eight two double zero वो भी फोर नैनोमीटर पे है, ये भी फोर नैनोमीटर फैब्रिकेशन पे है। एंड अगर मैं स्कोर्स की बात करूं तो जितना भी मैंने बेंच मार्किंग किया यहाँ पर, पहले मैंने गीक बेंच सिक्स किया, आपको पता है गीक बेंच के सिक्स का जो स्कोर है वो फाइव से ज्यादा आता है। Single core one two one eight का है, मल्टी कोर टू ट्रिपल सिक्स का देखने के लिए मिला। एंड जो N two two bench marking है वो छह लाख चौबीस हजार का देखने के लिए मिला। ये कंपेरेबल है Dimensity one two double zero से एंड एट सेवन से एट सेवेंटी से थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलता है। And eight two double zero Dimensity eight two double zero जो है वो आठ लाख नौ लाख का स्कोर देखने के लिए मिलता है, वो ट्रिपल एट के बराबर है। एंड जो सीपीयू थ्रॉटलिंग मैंने किया तो यहाँ पर जिप स्कोर कम देखने के लिए मिला, एवरेज जो जिप स्कोर था वो one lakh seventy five thousand देखने के लिए मिला। एंड जो एटी फोर परसेंट तक ये थ्रॉटल किया। एंड इसका जिप स्कोर तो नाइन ट्वेंटी से भी कम है, जो Dimensity Dimensity का नाइन ट्वेंटी है जो यहाँ पर देखने के लिए मिलता है आईक्यू के जेड सेवन में, उससे भी कम देखने के लिए मिला। तो आई थिंक स्कोर में थोड़ा दिक्कत है, आई थिंक नया चिपसेट है इसलिए। बट जैसे मैंने पबजी खेला तो पबजी का यहाँ पर स्मूथ में एक्सट्रीम देखने के लिए मिलता है। एंड जो गेमिंग मोड है वो पूरा आईक्यू की तरह ही है, आपको बूस्ट मोड देखने के लिए मिलता है, सीपीयू थोड़ा सा सीपीयू जीपीयू बूस्ट हो जाएगा तो वो आप डेफिनेटली ऑन कर लेना। बट उसके साथ भी मुझे वो फ्रेम ड्रॉप एंड लैग वगैरह देखने के लिए मिला। एंड आपको फोर डी गेमिंग वाइब्रेशन मिल जाएगा, हर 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 गन शॉट में जो वाइब्रेशन फीडबैक है वो मिलेगा, बट वो गुड़ गुड़ वाला है, थोड़ा सा इंटेंसिटी कम है, वो इतना प्रीमियम नहीं है। एंड यहाँ पर मोशन कंट्रोल भी देखने के लिए मिलता है, मैंने कॉन्फ़िगर तो किया बट वो एवरी टाइम वो काम नहीं कर रहा था। एंड अगर गेम प्ले की बात करूँ तो फ्रेम ड्रॉप्स तो है फिफ्टी के नीचे आपको जो है अभी तो देखने के लिए मिल रहा है, बट आई थिंक ये जो बीजीएमआई है मैंने साइड लोड किया है, बीजीएमआई बैन है इंडिया में, आई थिंक न्यू स्टेट में थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है, बट न्यू स्टेट मैंने खेला नहीं है। एंड क्योंकि पबजी के साथ ये नया चिपसेट है, आई थिंक उस वजह से दिक्कत आ रही है, जहां पर ये गंदा लैग देखने के लिए मिल रहा है थ्रू आउट the game play, बहुत ही लैग था। पिंग अच्छा था, नेटवर्क इशू नहीं था, बट फिर भी जो है जो कैरेक्टर है वो लैग जो है पूरा दिख रहा था, जहां पर ये पूरा डिले लैग वो देखने के लिए मिल रहा था एंड गेम प्ले अच्छा नहीं था। तो ये पबजी में अभी तो दिक्कत है क्योंकि अभी साइड लोड करके शायद खेल रहे हैं, नया चिपसेट है। एंड अगर नेक्स्ट मैं बात करूं अनबॉक्सिंग की एंड अगर इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में अगर बताऊं तो अनबॉक्स किया मैंने, पहले टीपीयू केस मिला, इंक्लूडेड है, बट ये येलो पड़ जाएगा बहुत जल्दी। And screen protector pre applied है, कर्व स्क्रीन आपको देखने के लिए मिलता है, तो स्क्रीन प्रोटेक्टर हटाना मत अभी क्योंकि अभी इसका टेम्पर ग्लास मिलना मुश्किल है। वारंटी इन्फॉर्मेशन था, यूजर गाइड था, अंदर में सिक्सटी सिक्स वाट का फ्लैश चार्ज है, इंक्लूडेड है चार्जर, आपको केबल मिलता है, आपको सिम इजेक्टर पिन मिलता है। सिम इजेक्टर पिन जैसे मैंने डाला यहाँ पर देखा कि एच डी जो है एस डी कार्ड का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा, खाली डुअल सिम का सपोर्ट मिलेगा। जो रैम टाइप है L P D D R five है एंड जो स्टोरेज है U F S two सॉरी थ्री पॉइंट वन देखने के लिए मिलता है। एंड मेरा ये eight one twenty eight G वाला वेरिएंट मैंने लिया है। तो बिल्ड क्वालिटी इसका अच्छा है, ये सेम है रियलमी का जैसे मैंने देखा था टेन प्रो प्लस के साथ वैसे ही है। कर्व स्क्रीन है, सिक्सटी, सिक्सटी डिग्री का कर्व है। फ्रेम बहुत ही पतला देखने के लिए मिलता है, फ्रेम भी प्लास्टिक है। पीछे आपको जो है मैट ग्लास देखने के लिए मिलता है, एजी फ्लोराइड ग्लास है, ये कलर चेंज कर सकता है। पीछे का डिज़ाइन प्रीमियम देखने के लिए मिलता है, प्रो के जैसा ही। प्रो कौन सा है ये कौन सा है बताना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। बिल्ड क्वालिटी इसका अच्छा है, मुझे अच्छा लगा एंड बहुत ज़्यादा कंपेरेबल है रियलमी टेन प्रो प्लस के जैसा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने के लिए मिलता है, जिसकी स्पीड जो है बहुत ही अच्छी अच्छी है and accuracy nine out of ten time जो है अनलॉक कर लेता है। स्पीड बहुत बढ़िया है। डिस्प्ले के बारे में अगर बात करूँ तो ये H D R ten certified display नहीं है, ये Curved AMOLED डिस्प्ले है सिक्सटी डिग्री का। ये टेन बिट पैनल है, हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। एंड टच सैम्पलिंग क्या है नहीं पता है। I Q में आपको जैसे बताया गया कि थ्री सिक्सटी का है, यहाँ पर क्या है नहीं पता है अभी तक। तो इसका डिस्प्ले मैंने देखा तो एच डी आर वीडियो ये प्लेबैक कर सकता है, four K H D R sixty F P S video से प्लेबैक कर रहा था बहुत बढ़िया तरीके से, कुछ अटक नहीं रहा था, पूरा स्मूथ वीडियो था। एंड जो व्यूइंग एंगल्स थे बहुत कमाल के थे, कलर्स जो है, कॉन्ट्रास्ट एंड जो सब कुछ जो है, शार्पनेस जो है वो बहुत बढ़िया है। कोई ब्लैक क्रशिंग की इशू मुझे देखने के लिए नहीं मिली। एंड एक ए आई वीडियो एनहांसमेंट मोड है, वो आप जो है नेटफ्लिक्स में, यूट्यूब में और भी कोई वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म में वो चल जाता है। I think मुझे तो नेटफ्लिक्स का दिखा एंड यूट्यूब का दिखा एंड इनका खुद का जो वीडियो ऐप है वहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद जो है कलर्स जो है बहुत बढ़िया निकल के आ रहा है। डिस्प्ले इसका सच में कमाल का देखने के लिए मिलता है। बट एक डिसअपॉइंटमेंट है जो कि H D R ten plus certified ये डिस्प्ले नहीं है एक्चुअल में। तो जैसे आप जाओगे नेटफ्लिक्स में तो एच डी आर की जो सर्टिफिकेशन है वो देखने के लिए नहीं मिलेगी। तो आप यूट्यूब में सॉरी नेटफ्लिक्स में आप जो है H D R content playback नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं सॉफ्टवेयर के बारे में बात करूँ तो जैसे मैंने बूटअप किया तो सारे प्रमोशनल जो इनके ऑप्शन आते हैं मैंने सब कुछ बंद कर दिया। कुछ ऑप्शन जो बंद नहीं करने चाहिए तो वो भी मैंने कर दिया, बट मैंने सब कुछ बंद करके ही ट्राई किया। एंड जैसे मैंने देखा तो ब्लोटवेयर इसका थोड़ा सा कम है compare to I Q. And यहाँ पर हॉट ऐप्स हॉट गेम्स वाले फोल्डर देखने के लिए मिलता है। अगर मैं बता दूं आपको यहाँ पर जो है फनटच ओएस थर्टीन देखने के लिए मिलता है with Android thirteen out the box and दो साल का अपडेट मिलेगा एंड तीन साल का सिक्योरिटी पैच देखने के लिए मिलेगा। तो तीस हज़ार का फोन है, बट यहाँ पर आई थिंक सॉफ्टवेयर अपडेट ज़्यादा मिलना चाहिए था। And hot apps and hot games तो आपको पहले बंद कर लेना है, बट भी ऐप स्टोर जो इनका है वो मुझे तो बहुत उसमें दिक्कत लगी कंपेयर टू I Q. ये भी ऐप स्टोर जैसे मैं इनके ऐप इन्फो में जा रहा था एंड इसका सब कुछ डेटा क्लियर कर रहा हूँ, वो डेटा फिर से वापस आ जाता है। एंड जैसे डेटा वापस आता है नोटिफिकेशन तो बंद करके रखा था, बट नोटिफिकेशन खुद से ऑन हो रहा है। एवरी टाइम मैंने यहाँ पर कुछ भी स्किप नहीं किया है, फ्रेम कुछ भी स्किप नहीं है, बट एवरी टाइम मैं डेटा क्लियर कर रहा हूँ डेटा वापस आ रहा है एंड नोटिफिकेशन खुद से ऑन हो रहा है। एंड इनके स्पैमिंग नोटिफिकेशन आते रहेंगे आपको, उसका एक ही सोल्यूशन है, नोटिफिकेशन तो ऑन रहेगा बट इनका जो नोटिफिकेशन एक एक इंडिविजुअल नोटिफिकेशन अगर बंद करोगे तब जाके नोटिफिकेशन आना बंद होगा, तो वही एक सोल्यूशन है। बट I Q में मैंने किया था तो एक बार डेटा क्लियर कर देते तो डेटा वापस नहीं आता है या नोटिफिकेशन ऑन नहीं होता है, बट यहाँ पर फिर फिर से जो है घुमा फिरा के वापस आ रहा था। एंड जितना भी मैंने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया उसके बाद इनके कुछ रिकमेंडेशन नहीं आ रहे थे। I think वो सेटिंग्स जो मैंने सब कुछ बंद करके रखा था जब सेटअप कर रहा था उसकी वजह से वो नहीं आ रहे। अदर देन that other कोई जो है स्पैमिंग नोटिफिकेशन नहीं आई है। जितना भी इनका खुद का ऐप्स है ना, कोर ऐप है, उनका सबका नोटिफिकेशन एंड स्टोर जो है डेटा क्लियर करके रखना, तो फिर वो आई थिंक दिक्कत नहीं आएगी। अदर देन दैट इसका परफॉर्मेंस सही है, ऐप ओपनिंग स्पीड वगैरह सब कुछ सही देखने के लिए मिलता है, तो कुछ दिक्कत नहीं है। फास्ट है, फास्ट फील होता है, स्मूथ फील होता है, हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज फील होता है। एज सच तो कोई दिक्कत नहीं लगा, पबजी में ही दिक्कत लगा। एंड जो नेगेटिव पॉइंट मैंने आपको बताया कि यहाँ पर डुअल स्टीरियो स्पीकर नहीं है, हैप्टिक अच्छा नहीं है, दो फाइव जी के बैंड मिसिंग है मिसिंग है। पबजी का परफॉर्मेंस आई थिंक क्योंकि हमने साइड लोड करके इसे खेला है तो आई थिंक उसमें दिक्कत है, क्योंकि नया चिपसेट भी है तो इसलिए ये आ रही है। आने वाले टाइम में with software update I think सही हो जाना चाहिए। एंड डिस्प्ले इसका कमाल का देखने के लिए मिलता है, कैमरा इसका कमाल देखने के लिए मिलता है, डिजाइन भी बहुत सही है। आई थिंक अंडर थर्टी थाउजेंड ये बहुत सारे स्मार्टफोन को जो है टक्कर देने वाला है। आप बताओ आपको कौन से वीडियोस देखना है इस वाले स्मार्टफोन के बारे में, मैं डेफिनेटली बताऊंगा, बनाऊंगा। एंड आप लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, कमेंट कर दो, हर एक कमेंट को हार्ट मिलेगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।